आज के वीडियो में कबूतर या कोलंबा पर संपूर्ण जानकारी चित्र सहित आपको समझाएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो कबूतर दरारों, चट्टानों के विवरों, किलों और पुराने खंडहरों में निवास करते हैं। कहने का मतलब यह है, जो कबूतर है, जो Pigeon है, ये बड़ी बड़ी सी जो दरारें होती हैं उसमें बैठे रहते हैं, जो चट्टानों के विवर होते हैं उसमें बैठे रहते हैं, पुराने जो किले होते हैं या पुराने जो खंडहर हैं इन जगहों पर पाए जाते हैं। और ये डरपोक व शांत प्रिय होते हैं, थोड़ा सा डरे से रहते हैं और शांत प्रिय पक्षी होते हैं। अगर इसकी बाह्य संरचना को देखा जाए तो कबूतर का शरीर ठोस, तर्करूपी व धारा रेखित होता है या स्ट्रीम्ड लाइंड होता है। मतलब जो कबूतर की पूरी बॉडी है वो ठोस होती है। तर्करूपी का मतलब होता है कि आगे पतला, पीछे पतला और बीच में मोटा होता है, इसे फ्यूसीफॉर्म लिखा गया है। और धारा रेखित यानी स्ट्रीम्ड लाइंड होता है, हवा में उड़ने के अनुरूप होता है। और यह लगभग 33 सेंटीमीटर लंबा होता है। लंबाई कितनी? लगभग में 33 सेंटीमीटर होती है। और इसके वक्ष व गर्दन पर चमकदार हरा व बैंगनी रंग का धब्बा पाया जाता है। जो वक्ष है और जो गर्दन है इस पर चमकदार हरे रंग का या बैंगनी रंग का धब्बा या स्पॉट पाया जाता है। कबूतर का शरीर चार भागों में बटा होता है। जो इसकी पूरी बॉडी है वो चार भागों में बटी होती है। हेड यानी सिर, ग्रीवा यानी नेक, धड़, पूंछ यानी टेल में विभाजित होती है। चार भाग कौन कौन से? हेड, नेक, ट्रंक, टेल। तो जो इसमें से हेड है, हेड पर चोंच होती है यानी बीक होती है, नासा द्वार या नास्ट्रिल होता है, श्रवण रंध्र यानी ऑडिटोरी ऑपरेटर्स होते हैं और आंखें या आईज होती हैं। कबूतर के नासा द्वार या नॉस्ट्रिल पर कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बता दें कि कबूतर में बाह्य नासा रंध्र सेरी के द्वारा ढके रहते हैं, सेरी के द्वारा। अब आपके मन में प्रश्न होगा कि सेरी क्या है, तो कुछ पक्षी जो होते हैं जैसे कबूतर है, इसके ऊपरी चोंच के आधार पर मांसल मोमी कवरिंग होती है, मोम जैसी कवरिंग होती है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है, उसे ही सेरी कहते हैं। और कबूतर में सेरी सफेद रंग की होती है और फूली हुई नर्म त्वचा के रूप में ऊपरी चोंच के आधार पर लगी होती है। चित्र में आपको स्पष्ट रूप से सेरी दिख रही है। तो सेरी के बारे में जानकारी हो गई। अब इसमें से जो आई है, आंख पर भी कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कबूतर की आंख पर जो प्रश्न पूछे जाते हैं, थोड़ा सा जानकारी आपको बता देते हैं कि किसी वर्टिब्रेट की आंख की जो रेटिना है, रेटिना में दो प्रकार के प्रकाश संवेदी कोशिकाएं पाई जाती हैं। कोई भी वर्टिब्रेट है, इसकी आंख की रेटिना में दो प्रकार के संवेदी कोशिकाएं होती हैं, पहला शंकु और दूसरा शलाका। शंकु को कोन कहा जाता है अंग्रेजी में, शलाका को रॉड कहा जाता है। तो दो प्रकार की संवेदी कोशिकाएं कौन सी हुई? कोन और रॉड। और कबूतर एक दिनचर प्राणी है, दिनचर जंतु है, तो कबूतर की रेटिना में शलाकाएं यानी रॉड कम होती हैं, लेकिन जो शंकु होते हैं, जो कोन होते हैं, ये अधिक पाए जाते हैं। कबूतर की रेटिना में रॉड कम और कोन अधिक पाए जाते हैं, या शलाकाएं कम और शंकु अधिक संख्या में पाए जाते हैं। अब जो ग्रीवा है, जो नेक है, अत्यधिक लचीली होती है। ग्रीवा भाग अधिक लचीला होता है और धड़ को सिर से जोड़ता है। धड़ और सिर को जोड़ने का काम कौन करता है? नेक करती है या ग्रीवा करती है। धड़ यानी ट्रंक मजबूत व तर्क रूपी होता है। धड़ कैसा है? तर्क रूपी, यानी आगे की तरफ पतला, पीछे की तरफ पतला और बीच में मोटा होता है। इसे ही तर्क रूपी कहा जाता है। और इस पर नौतल पाई जाती है, नौतल या कील पाई जाती है। इसका धड़, वक्ष तथा उदर दो भागों का बना होता है। जो इसका धड़ है वो वक्ष और उदर दो भागों से बना हुआ है। अब इसकी जो पूंछ होती है, जो टेल है, अवस्कर छिद्र के पीछे उपस्थित होती है। पूंछ कहाँ पर है? जो क्लोएकल एपर्चर है उसके पीछे पाई जाती है। और इसे पुच्छकूट या यूरोपाइजियम कहा जाता है। पुच्छकूट या यूरोपाइजियम कहते हैं। पूंछ के पृष्ठ आधारी भाग पर एक उभार होता है। जो पूंछ का पृष्ठ आधारी भाग है वहां पर एक उभार पाया जाता है, जिस पर प्रीन अथवा यूरोपाइजियल ग्रंथि का छिद्र खुलता है। प्रीन ग्रंथि या प्रीन ग्लैंड अथवा यूरोपाइजियल ग्लैंड का छिद्र खुलता है और इससे एक स्रावित पदार्थ निकलता है, यानी इससे चिपचिपा सा स्राव निकलता है या स्रावण होता है, जो परों में चिकनापन लाता है, उनको मुलायम बनाता है और उन्हें संवारने में प्रयुक्त होता है, उनकी ट्रेसिंग करने में उपयुक्त होता है। और कबूतर में दो जोड़ी पाद होते हैं, एक जोड़ी पंख में बदल जाते हैं जो आगे वाले हैं, और एक जोड़ी पैर रहते हैं जो धरती और पेड़ों पर चलने के लिए होते हैं या बैठने के लिए होते हैं। तो कबूतर में दो जोड़ी पाद धड़ से जुड़े होते हैं और कबूतर के दोनों जो अग्रपाद हैं ये पंखों में बदल जाते हैं, मैंने भी बताया, विंग्स में चेंज हो जाते हैं या रूपांतरित हो जाते हैं। और ये पीठ पर धड़ के अग्रभाग तथा वक्ष के ऊपर की ओर जुड़े होते हैं। धड़ के आगे वाले भाग में वक्ष के ऊपर की ओर जुड़े हुए हैं। और पश्च पादों में चार लंबी व नखर युक्त पादांगुलियां पाई जाती हैं। जो पीछे के पैर हैं उस पे चार लंबी लंबी अंगुलियां होती हैं और उन अंगुलियों में नाखून होते हैं, बड़े बड़े से नाखून पाए जाते हैं। और पैरों की उपस्थिति पक्षियों को द्विपादी जाल प्रदान करती है, द्विपादी जाल। अगर इसके बाह्य कंकाल की बात करें, एक्सोस्केलेटन की बात करें, तो पक्षियों का बाह्य कंकाल पूर्णतया अधिचर्मी होता है या पूर्णतया एपिडर्मल होता है और नखर व चोंच यानी क्लास और बीक्स पदकंठ, पादजाल, सल्क तथा परों द्वारा दर्शाया जाता है या परों द्वारा ढका रहता है। कबूतर में पदकंठ नहीं पाए जाते हैं। बाकी पक्षियों में पदकंठ होते हैं, लेकिन कबूतर में पदकंठ नहीं पाए जाते हैं। अगर इसके पिच्छ या पर की बात करें, यानी पंखों की बात की जाए या फीदर्स की बात की जाए, तो पक्षी के शरीर पर परों के क्रम व वितरण को पिच्छ विन्यास कहा जाता है। और कबूतर के देह पिच्छ कैरोटिन द्वारा बने होते हैं। जो देह पिच्छ होते हैं, देह के पंखे होते हैं या पंख होते हैं, वो कैरोटिन के द्वारा निर्मित होते हैं, बने होते हैं। तथा इनमें तंत्रिकाओं और रुधिर वाहिकाओं का पूर्ण अभाव होता है। न तो कोई तंत्रिका होती है, न तो कोई रुधिर वाहिका होती है। और पिच्छ दो प्रमुख भागों, केंद्रीय अक्ष यानी सेंट्रल एक्सिस और पिच्छ फलक या वैसिलम से बने होते हैं। कबूतर में आकार, कार्य और स्थिति के आधार पर परों को कई प्रकार से बांटा गया है। कार्य, आकार और स्थिति के आधार पर इनमें से जो पहले हैं किल्स हैं, क्वार्टर्स हैं, कंटूर्स हैं, फ्लोप्लूम्स हैं और डाउन पिच पाए जाते हैं कबूतर में। आपको बता दें कि कबूतर के अंडे से जब बच्चा निकलता है तो उसके पंख या पर कोमल होते हैं। अंडे से जब बच्चा निकला तो उसके पंख कैसे होते हैं? कोमल होते हैं और ये जन्म के तुरंत बाद कबूतर के बच्चे पर दिखाई देते हैं। छोटे व पीले बाल जैसे होते हैं, छोटे छोटे से पीले पीले बाल जैसे होते हैं और ये पंख चार से छह सप्ताह तक वैसे ही बने रहते हैं। और आपको बताते चलें कि फ्लोप्यूमे को बाल पंख कहा जाता है और पिन पंख भी कहा जाता है। ये पंख छोटे और कोमल तथा बाल जैसे होते हैं और इन्हें पक्षियों के सबसे छोटे पंख के नाम से भी जाना जाता है। अगर इसकी आंतरिक संरचना की बात की जाए तो पेशी तंत्र में जो Muscular System है, कबूतर में पेशी तंत्र प्रायः सुविकसित होता है, शक्तिशाली और अत्यंत कार्यक्षम होता है, यानी कार्य करने वाला होता है, शक्तिशाली होता है, पूर्ण रूप से विकसित होता है। और इसमें पीठ की जो पेशियां होती हैं, जो पीठ की मसल्स होती हैं, लगभग में क्षीण होती हैं, नहीं के बराबर होती हैं। लेकिन गर्दन, पूंछ, पंख और टांग तथा धड़ के अधर भाग की जो पेशियां होती हैं वे पूर्ण रूप से विकसित होती हैं, फुल्ली डेवलप्ड होती हैं। उड्डयन, द्विपादी प्रचलन तथा पर्चिंग में मदद करने वाली पेशियां अधिक विकसित होती हैं। और अगर उड्डयन पेशियों की बात की जाए तो उड्डयन पेशियां तीन प्रकार की होती हैं। पहला है अंश पेशियां, दूसरा है सहायक पेशियां, तीसरा है टेंसर पेशियां। ये उड्डयन पेशियां होती हैं। और बृहत अंश पेशी या पेक्टोरलिस मेजर बृहत अंश पेशी तथा लघु अंश पेशी या पेक्टोरलिस माइनर, ये मुख्य अंश पेशियां होती हैं, याद रखेंगे। बृहत अंश पेशी और लघु अंश पेशी जो हैं ये मुख्य अंश पेशियां होती हैं और यह पंखों के ऊपर नीचे गति के लिए उत्तरदायी होती हैं, यानी पंखों को ऊपर नीचे करने में सहायता करवाती हैं। और ये उरोस्थ के नौतल तथा पंखों से जुड़ी होती है। कहाँ से जुड़ी रहती हैं? तो उरोस्थ के नौतल या कील ऑफ स्टर्नम से जुड़ी होती हैं या पंखों से जुड़ी होती हैं। और कोरैकोब्रैकियलिस लांगस, कोरैकोब्रैकियलिस ब्रेविस जो है, कौन कौन सी हैं? कोरैकोब्रैकियलिस लांगस और कोरैकोब्रैकियलिस ब्रेविस जो है ये मुख्य सहायक पेशियां होती हैं, सहायता करती हैं। और ये दोनों पेशियां जो हैं पंखों को ग्लेनाइड गुहा में घुमाती हैं। जो पंख हैं उनको ग्लेनाइड गुहा में घुमाने का कार्य करती हैं दोनों पेशियां। और इसके अतिरिक्त द्विशिरस्क या बाइसेप्स और त्रिशिरस्क यानी ट्राइसेप्स, एक्सटेंसर कार्पी रेडियलिस व एक्सटेंसर कार्पी अल्नेरिस उड्डयन में सहायता करती हैं। और टेंसर लॉन्गस, टेंसर ब्रेविस तथा टेंसर एक्सेसोरियस मुख्य टेंसर पेशियां होती हैं, मुख्य टेंसर पेशियां। और पश्चसाद पेशियां दो प्रकार की होती हैं, आकोचनी और प्रसारणी, आकोचनी और प्रसारणी। अब अगर इसके पाचन तंत्र की बात की जाए, digestive system की बात की जाए, तो कबूतर के पाचन तंत्र में आहार नाल या एलिमेंट्री कैनाल तथा पाचक ग्रंथियां यानी डाइजेस्टिव ग्लैंड पाई जाती हैं। और आहार नाल एक लंबी कुंडलित नली होती है जो मुख से आरंभ होकर क्रमशः मुख गुहा, ग्रसनी, ग्रासिका, उदर, छोटी आंत, बड़ी आंत को शामिल करते हुए अवस्कर छिद्र में समाप्त होती है। यानी जो इसकी एलिमेंट्री कैनाल में कौन-कौन से अंग पाए जाते हैं? मुख गुहा, ग्रसनी, ग्रासिका, उदर, छोटी आंत, बड़ी आंत, अवस्कर छिद्र। अब इसमें से जो मुख है, जो माउथ है, ये चोंच द्वारा बना होता है, चोंच द्वारा निर्मित होता है या चोंच द्वारा सीमित होता है कह लीजिए। और यह दांत रहित होता है, इसमें दांत नहीं पाए जाते हैं। ग्रासिका यानी ऑसियोफेगस का मध्य भाग फैलकर एक पतली भित्ति का द्विपालिक अन्नपुट बनाता है या क्रॉप बनाता है, क्रॉप, जिसमें कबूतर के दूध या Pigeon मिल्क का स्रावण होता है। और यह नर व मादा दोनों पक्षियों में बनता है। इसमें 35% वसा पाई जाती है और यह अवयस्क पक्षियों के पोषण में प्रयुक्त होता है। आपको क्रॉप के बारे में यानी जो क्रॉप से ये निकलता है दूध, इसके बारे में या Pigeon मिल्क के बारे में और अधिक जानकारी दे देते हैं क्योंकि इस पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कबूतर में दूध की तरह का एक तरल पदार्थ स्रावित होता है, एक तरल पदार्थ निकलता है। ये अपने बच्चों का पोषण इसी तरल पदार्थ से करते हैं। और दूध की तरह का यह तरल कबूतर में क्रॉप ग्रंथि से निकलता है, क्रॉप ग्लैंड से निकलता है और क्रॉप ग्रंथि नर और मादा दोनों कबूतरों में पाई जाती है और ये दोनों ही अपने चूजों का पोषण इसी से निकले दूध के द्वारा करते हैं। अब अगर इसके आमाशय या स्टमक को देखा जाए तो दो भागों अग्रग्रंथिल जठर तथा पिछले पेशी गिजार्ड में बटा होता है इसका स्टमक। कौन कौन सा? अग्रग्रंथिल जठर और पिछले पेशी गिजार्ड में विभाजित होता है। अवस्कर एक त्रिभागी कक्ष है, त्रिभागी, और यह अग्र कार्पोडियम तथा यूरोडियम और पश्च प्रोक्टोडियम से बना होता है। इसको मैंने लेक्चर में समझाया भी था। और प्रोक्टोडियम की जो भित्ति है या प्रोक्टोडियम की पृष्ठ भित्ति पर वर्षा फैब्रिसी, वर्षा फैब्रिसी पाई जाती है और यह एक छोटा लसिका ऊतक से बना ग्रंथिल प्रकोष्ठ होता है जिसे वर्षा फैब्रिसी कहा जाता है। और इसका एंडोडर्मल स्तर लसीकाणु बनाता है, लिम्फोसाइट का निर्माण करता है, जो स्थानीय संक्रमणों से रक्षा करने में या रक्षा करता है कह लीजिए। और मुख्य ग्रंथियां जठर ग्रंथियां, यकृत, अग्न्याशय व आंत ग्रंथियां, ये मुख्य पाचन ग्रंथियां पाई जाती हैं, यानी buccal glands, gastric glands, liver, pancreas और इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स, ये मुख्य पाचक ग्रंथियां होती हैं। अगर इसके श्वसन तंत्र की बात करें, respiratory system की बात करें, तो कबूतर में फुफ्फुसीय श्वसन पाया जाता है या पल्मोनरी रेस्पिरेशन पाया जाता है और इनमें डायाफ्राम अनुपस्थित होता है, डायाफ्राम एब्सेंट होता है। श्वसन तंत्र के अंतर्गत श्वसन पथ यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक, फेफड़े यानी लंग्स तथा वायुकोश यानी एयर सैक आते हैं। श्वसन पथ यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक में नासिका रंध्र, नासाकोश, घाटी कंठ तथा शब्दिनी उपस्थित होते हैं। इनमें स्वर रज्जु यानी वोकल कॉर्ड नहीं पाए जाते हैं। वाक यंत्र सेरिंग्स होते हैं। दो गहरे लाल ठोस तथा अप्रत्यास्थ फेफड़े पाए जाते हैं। ये कभी वायु एकत्र नहीं करते तथा अपनी पृष्ठीय सतह द्वारा वक्षीय कशेरुकों तथा पसलियों से निकटता से जुड़े रहते हैं। जो वायुकोश हैं, जो एयर सैक्स हैं, फेफड़ों को चारों ओर से घेरे रहते हैं। ये बड़े पतली भित्ति वाले झिल्ली में तथा असंवहनी होते हैं और कबूतर में कुल नौ वायुकोश पाए जाते हैं। कितने? नौ एयर सैक पाए जाते हैं। अगर इसके परिसंचरण तंत्र की बात करें, Circulatory System की बात करें, तो परिसंचरण तंत्र हृदय, धमनियों, सिराएं, लसिका वाहिनियों तथा रुधिर से मिलकर बना होता है और हृदय चतुर्कोष्ठी होता है, यानी फोर चैम्बर्ड पाए जाते हैं। हृदय में चार चैम्बर होते हैं, चार वेस्म होते हैं, दो अलिंद और दो निलय, यानी दो ऑरिकल और दो वेंट्रिकल पाए जाते हैं। यह एक पतले पारदर्शी हृदयावरण से ढका रहता है। जो हृदय है वो पेरिकार्डियम के द्वारा ढका होता है। कबूतर में दोहरा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, डबल Circulatory System पाया जाता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि सिरा रुधिर व धमनी रुधिर पृथक होते हैं, सिराएं अलग होती हैं, धमनियां अलग होती हैं। हृदय का दायां अर्धांश केवल अशुद्ध रुधिर प्राप्त करता है और बायां अर्धांश केवल शुद्ध रुधिर प्राप्त करता है। धमनी तंत्र आर्टियल सिस्टम महाधमनी चाप तथा फुफ्फुस धमनी चाप द्वारा पाया जाता है और केवल दाएं महाधमनी चाप का पाया जाना पक्षियों का विशेष लक्षण होता है। सिरा तंत्र में महासिराएं, फुफ्फुस सिराएं, यकृत निवाहिका तंत्र यानी हेपेटिक पोर्टल सिस्टम व वृक्क निवाहिका तंत्र यानी रेनल पोर्टल सिस्टम आते हैं। पक्षियों का रुधिर अन्य जंतुओं की अपेक्षा अधिक समृद्ध माना जाता है क्योंकि इनमें लाल रुधिराणुओं की संख्या प्रति अंश किसी जंतु की अपेक्षा अधिक होती है और इनकी लाल रुधिराणु रुधिर कणिकाएं सूक्ष्म, अंडाकार तथा केंद्रक युक्त होती हैं। जो आरबीसी होती हैं सूक्ष्म होती हैं, अंडाकार होती हैं और उसमें न्यूक्लियस पाया जाता है, केंद्रक पाया जाता है। अगर इसके तंत्रिका तंत्र की बात करें, Nervous system की बात करें, तो तंत्रिका तंत्र तीन मुख्य भागों केंद्रीय, परिधीय तथा स्वायत्त तंत्रिका तंत्रों से मिलकर बना होता है, यानी central nervous system, peripheral nervous system और ऑटोनॉमिक Nervous system पाया जाता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क यानी ब्रेन, मेरुरज्जु यानी स्पाइनल कॉर्ड तथा परिधीय तंत्रिका तंत्र में कपाल मेरु तंत्रिकाएं या स्पाइनल नर्व्स पाई जाती हैं, स्पाइनल नर्व्स। और अग्र मस्तिष्क में प्रमस्तिष्क गोलार्ध अत्यंत बड़े और उत्तल होते हैं। पक्षियों का सहज व्यवहार तथा उड़ान के समय कुशल संचालन की क्षमता प्रमस्तिष्क के कार्पोरा रेट्रिएटा तथा अनुमस्तिष्क यानी सेरिबेलम के अत्यधिक विकसित होने के कारण ही होता है। और इनमें बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। क्रेनियल नर्व्स कबूतर में कितनी पाई जाती है? बारह जोड़ी होती हैं। संवेदी अंगों में कान, नेत्र, स्पर्श अंग, घ्राण अंग यानी सूंघने वाले अंग या ऑल्फैक्टरी ऑर्गन्स प्रमुख होते हैं। इनमें एक नेत्री दृष्टि पाई जाती है, मोनोक्यूलर विजन्स पाया जाता है। अगर इसके मूत्रोजनन तंत्र की बात करें तो कबूतर में एक जोड़ी वृक्क या किडनी तथा एक जोड़ी मूत्र वाहिनियां पाई जाती हैं या प्रमुख उत्सर्जी अंग होती हैं। इनमें मूत्राशय यानी यूरिनरी ब्लैडर अनुपस्थित होता है, एब्सेंट होता है, मूत्राशय नहीं पाया जाता है, जो शरीर के भार को कम करता है। अगर मूत्राशय पाया जाता तो शरीर का भार अधिक हो जाता, जिससे उड़ने में कठिनाई होती। वृक्क मेटानेफ्रिक होते हैं। कबूतर एक यूरिकोटेलिक उत्सर्जी अंग है, यानी उत्सर्जी पदार्थ यूरिक अम्ल व यूरेट्स होते हैं। और कबूतर में दोनों लिंग पृथक होते हैं, नर अलग और मादा अलग होता है, यानी इसमें सेक्सुअल डायमार्फिज्म पाई जाती है, लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। नर के मुख्य जनन अंग एक जोड़ी वृषण तथा एक जोड़ी शुक्रवाहक होते हैं। इनमें मैथुन अंग नहीं पाया जाता है। मादा जनन अंग केवल बाईं ओर विकसित होते हैं और इनके भ्रूण में दो अंडाशय व दो अंडवाहिनियां होती हैं, लेकिन वयस्क होने पर दाईं ओर के अपहासित हो जाते हैं और बाईं ओर के स्थायी रूप से उपस्थित तथा क्रियाशील होते हैं। आशा है आप सभी लोगों को कोलंबा अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।